नमस्ते डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका PT education channel पे। मैं हूं Gaurav Chopra और आज हम Food security को लेकर चर्चा करने वाले हैं। ग्लोबल Food security किस तरह से अफेक्ट हुई है दुनिया भर के देशों में, हम इस सेशन में जानेंगे। महामारी के चलते किस प्रकार से फूड एक्सेसिबिलिटी में दिक्कत आ रही है या सप्लाई चेन में डिस्ट्रप्शंस के कारण क्या लेटेस्ट डेवलपमेंट निकल के आ रहे हैं और क्या लोगों के डाइट में भी बदलाव हो रहे हैं, और ये सब के अलावा भी बाकी सारी चीजों पे हम चर्चा करने वाले हैं इस सेशन में। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आते हैं फूड एक्सेसिबिलिटी की प्रॉब्लम पे। अब COVID के चलते food accessibility is a major concern because if the poorest household is spending around seventy percent of their income on food and have limited access to financial markets, then their food security is automatically in danger due to income shocks. यानी अगर इन लोगों के इनकम में थोड़ी सी भी गिरावट आती है तो ये अपना पेट कैसे भरेंगे? एंड इमेजिन सेवेंटी परसेंट तो इनके इनकम का खाना खरीदने में ही जाता है। And I am talking about the pre COVID condition, ठीक है, याद रखिएगा। सो सोशल डिस्टेंसिंग के चलते ये बात तो पक्की है कि पुअरेस्ट नेशन को भारी से भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है और आज के तारीख में वो कीमत चुका रहे हैं। अब प्रोडक्शन पे COVID के चलते क्या बहुत बड़ा असर आएगा? If you talk about the agricultural production, तो it depends. अगर रिच कंट्री है या डेवलप्ड कंट्री है तो वहां पे प्रोडक्शन ज्यादा मैकेनाइज्ड रहेगा, यानी वहां पे ज्यादा अच्छी टेक्नोलॉजी होगी जिसके चलते इनहेरेंटली लोग करीब नहीं आते, यानी वो अपने आप ही सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो जाता है। जैसे बड़ी सी मशीनरी लगा दी सोइंग या हार्वेस्टिंग के लिए, तो उसमें ज्यादा लेबर नहीं लगेगा ना, एक्सेप्ट उन मशीनों को सुपरवाइज या मॉनिटर करने में। सो पुअर कंट्रीज या डेवलपिंग कंट्रीज या कह लो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज, ये चीजें थोड़ी सी मुश्किल होती है क्योंकि if you want to install the machinery then it becomes really expensive. And labour intensive countries में, यानी जहाँ पे बहुत सारे लेबर्स है काम करने के लिए, तो उनके लिए तो मैकेनाइज्ड प्रोसेस को फॉलो करना तो इलॉजिकल होगा because cheap labour is easily available in these countries. तो अगर मुझे चीप लेबर मिल रहा है तो मैं मशीनरी इंस्टॉल क्यों करूं, मैं कॉस्ट मेरा क्यों बढ़ाऊं? और फिर इसके चलते ऐसे मुल्कों में सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करवाना बहुत मुश्किल हो जाता है एंड ऑब्वियसली कम्युनिटी ट्रांसमिशन का बहुत ज्यादा खतरा होता है। Although farmers in poor countries are generally younger than in rich countries, but ये कंट्रीज में हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत वीक है। अब आप अपने ही शहर में देख लो, COVID के केसेस के वजह से अस्पताल में बेड्स कितने अवेलेबल है। अगर आज की तारीख में कोई भी बीमार पड़ जाता है या किसी को COVID हो जाता है तो उसे अस्पताल में बेड मिलना बहुत मुश्किल है।
एंड इसके चलते कुछ hospitals they charge exorbitant amounts to to patients. तो यहाँ पे ज़्यादा रिस्क है एज कंपेयर टू वेस्ट या developed nations. And the whole food system is affected, specially अगर हम यहाँ पे फार्मर्स की बात करें तो। अब आते हैं सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शन पे। सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शन मतलब किसी भी वैल्यू चेन यानी प्रोडक्शन से लेकर सप्लाइंग तक, इनके बीच में किधर भी दिक्कत आ गई तो उसे सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शन कहा जाता है। अब COVID के चलते लॉकडाउन हुए एंड लॉकडाउन के चलते लॉजिस्टिक्स बंद हुआ, यानी प्रोडक्ट्स की डिलीवरी कस्टमर्स तक जाना बंद हो गई, समझे? इनफैक्ट ये प्रोडक्शन साइट से भी हो सकता है। जैसे यू एस में थर्टी थाउजेंड से ज्यादा वर्कर्स को फूड प्रोसेसिंग प्लांट में काम करते वक्त ही COVID हो गया, तो पूरा का पूरा प्लांट ही बंद कर दिया गया। तो अगर कुछ प्रोड्यूस ही नहीं करेंगे तो डिलीवर क्या करेंगे या सप्लाई करेंगे ही क्या? So do you understand what is supply chain disruption? और अगर हम एविएशन इंडस्ट्री की बात करें तो जो स्पेशल फूड प्रोडक्ट्स थे, जैसे हाई वैल्यू हॉर्टिकल्चर प्रोडक्ट्स जो अफ्रीका से जाते थे एक्सपोर्ट होके, वो अभी टोटल बंद हो गए because they used to rely on air freights. So यहाँ पे भी एक सप्लाई चेन का डिस्ट्रप्शन देखने मिला है। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में भी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम्स का तहस नहस हो चुका है। जैसे मिड डे मील्स, वो कंप्लीट बंद हो गई है क्योंकि स्कूल्स ही बंद पड़े। पेरेंट्स अपने बच्चों को मिड डे मील्स की वजह से ही मेजरली स्कूल भेजते थे ताकि कम से कम एक टाइम उन बच्चों का पेट तो भर जाए। लेकिन लॉकडाउन के चलते स्कूल बंद पड़े तो फिर मिड डे मील्स भी बंद ही है। एंड अगर पेट भरना है तो बच्चों को काम करवाया जा रहा है and eventually child labour India में बढ़ रहा है। समझे ये साइकिल कैसे काम कर रहा है? एंड ऐसी बात नहीं है कि इंडिया में खाने की कमी है या क्रॉप्स ग्रो करने की एबिलिटी नहीं है। In fact India is one of the largest areas of arable lands. जैसे कि आप इस इन्फोग्राफिक में देख सकते हो, by twenty thirty India is expected to have close to one seventy seven million hectares of arable land, यानी sixteen percent of the total arable land of the world India के पास है। तो ग्रोथ पोटेंशियल बहुत है, provided you make improvements and become efficient, say for example in terms of adapting seeds to a particular environment, which could result in increase in the productivity as much as five folds. And India indeed has the scope and potential to produce for the entire world. समझे? अब आते इंटरनेशनल ट्रेड चैलेंजेस पे। Global food trade between countries essentially reduces the vulnerability to food market shocks. लेकिन सरकार की नीतियों की वजह से कंट्रीज में ये वोलैटिलिटी या वल्नरेबिलिटी को कंट्रोल करना कभी कभार मुश्किल हो जाता है। जैसे दो हज़ार आठ की ग्लोबल फूड क्राइसिस में प्रोड्यूसर्स ने स्टेपल फूड्स यानी राइस, वीट, मेज वगैरह इन सब पे एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे। अच्छा, किस किस को पता है कि दो हज़ार आठ और दो हज़ार ग्यारह के बीच में ग्लोबल फूड क्राइसिस भी हुआ था apart from global financial crisis? तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में इसके बारे में पांच पॉइंट की समरी लिख दो ताकि बाकी व्यूअर्स को भी हेल्प हो जाए। सो कमिंग बैक, दो हज़ार आठ में एक्सपोर्ट रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए क्योंकि डोमेस्टिक फूड शॉर्टेज की चिंता थी, उनके नागरिकों का पहले पेट भरना चाहिए, इसीलिए they started to hoard food. And इसके चलते ग्लोबल मार्केट प्राइस भी अपवर्ड प्रेशर में आने लगा, उनकी प्राइस बढ़ने लगी। अगर सप्लाई कम कर दिए जाए तो वो फूड प्रोडक्ट्स की डिमांड कैसे पूरी होगी? इसके चलते उनकी प्राइस बढ़ जाती है, तो लोअर इनकम ग्रुप को अफोर्ड करना तो मुश्किल हो जाता है। अब ये प्रॉब्लम COVID के टाइम यानी आज के टाइम में भी पनप रही है। ये साल के जुलाई महीने तक करीब इक्कीस मुल्कों ने एक्सपोर्ट रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे, which basically accounted for almost four percent of the total global traded food. Fortunately, lockdowns के रिलैक्सेशंस के चलते ऑलमोस्ट अभी सभी कंट्रीज ने ये रेस्ट्रिक्शंस हटा दिए, एक या दो छोड़ के। बट जो इसका इम्पैक्ट पड़ा है वो हमने अर्ली जुलाई में देख लिया है। जैसे वीट की प्राइसेस बहुत वोलेटाइल हो चुकी है और उसकी प्राइस में टेन परसेंट की गिरावट देखने मिली है। अगर हम जनवरी से लेकर जुलाई तक की बात करें, ये कीमत की गिरावट इसीलिए हुई है क्योंकि उसकी फसल अच्छी निकली है इस साल। अगर हम राइस की बात करें तो ये भी बहुत वोलेटाइल रह चुका है जनवरी और अप्रैल के बीच में, ये करीब बीस परसेंट से बढ़ा है। राइस की कीमतों में गिरावट तभी देखने मिली थी जब वियतनाम ने एक्सपोर्ट रेस्ट्रिक्शंस हटा दिए अपने राइस एक्सपोर्ट्स पे। तो इन सब के चलते कंज्यूमर्स और फार्मर्स दोनों की तो पिटाई होगी, क्योंकि वोलैटिलिटी के चलते सप्लाई में अनसर्टेनिटी आती है एंड इसके चलते फिर इन्वेस्टमेंट्स खोने का डर रहता है एंड इवेंचुअली वो इन्वेस्टमेंट्स लॉस में भी चली जाती है, जो कि ये सबसे बड़ा रिस्क रहता है अगर हम इन्वेस्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो। तो ग्लोबल ट्रेड फॉर फूड रुकना नहीं चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी इकोनॉमीज के लिए। In fact as per the latest report by W T O, roughly seventeen percent of the world's population relies almost entirely on international trade for food. Imagine. और ऐसा अनुमान है कि ये नंबर ट्वेंटी फिफ्टी तक फिफ्टी परसेंट तक का जा सकता है, समझे? अब COVID के चलते फूड बहुत अनइवनली डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, both for the rich as well as for the poor countries. W H O के अनुसार दुनिया में करीब दो बिलियन लोग ओवरवेट है, यानी करीब दो सौ करोड़ लोग ओबीज कैटेगरी में आते हैं या ओवरवेट है, और बच्चों में तो ये नंबर तीन करोड़ से भी ज्यादा है। एंड अंडरवेट या अंडरनरिश्ड लोगों की बात करें तो ये करीब आठ करोड़ निकल के आता है पूरी दुनिया में। अब वीट की फसल अच्छी निकलने के बावजूद करीब चालीस मिलियन लोगों से ज्यादा को खाने देने की जरूरत पड़ सकती है, और ये सिर्फ बारह सदर्न अफ्रीकन कंट्रीज की बात हो रही है, जैसे लेसोतो, नामीबिया, ज़ाम्बिया वगैरह। तो इन सब मुल्कों में खाने की परेशानी आने वाली है। सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शन और महामारी के चलते यू एस जैसे मुल्कों में भी बहुत दिक्कत आ रही है। अप्रैल के यू एस डी ए के सर्वे के अनुसार करीब सत्रह परसेंट रिस्पोंडेंट्स के रिस्पॉन्स आए हैं कि उनके बच्चों को पूरा खाना नहीं मिल रहा because they can't afford it. अच्छा, यू एस डी ए का फुल फॉर्म क्या है जरा कमेंट सेक्शन में बताओ, किसी को अगर पता होगा तो। अब डाइट की आदत डायरेक्टली डिपेंड करती है कि फूड रिसोर्सेस कितने हैं एंड इनकम कितनी है।
रीसेंट रिसर्च के अनुसार गरीब वर्ग के लोग अपनी टोटल इनकम का पच्चीस परसेंट से ज्यादा खाने में खर्चा करते हैं, और ये स्टेपल फूड की बात हो रही है, यानी बेसिक वीट, राइस या मेज। और ऊपरी वर्ग के लोग करीब चौदह परसेंट तक का खर्चा करते हैं। तो आप समझे कि इन दोनों सेक्शंस में सेविंग्स के डायनेमिक्स कैसे चलते हैं। और अगर हम अनप्रोसेस्ड नॉन स्टेबल फूड की बात करें, जैसे फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, मीट्स, इस पे गरीब वर्ग के लोग अपनी इनकम से करीब पचास परसेंट इन चीजों पे स्पेंड करते हैं। तो अगर इनकम कम होगी इन लोगों की COVID के चलते, तो जाहिर सी बात है कि इनका कंजम्पशन इन पदार्थों में कम हो जाएगा या इन चीजों में कम हो जाएगा। से for example Ethiopia, recent survey के अनुसार पाया गया है कि हाउस होल्ड इनकम कम होने की वजह से न्यूट्रिएंट डेंस फूड यानी फ्रूट्स, मीट, एग्स वगैरह, इनमें कंजम्पशन में बहुत गिरावट पाई गई है, यानी ये चीजें अब कम कंज्यूम हो रही है। ऑफ कोर्स कैलोरी इंटेक इससे कम होगा, बट इसके चलते लॉन्ग लास्टिंग माइक्रोन्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसीज पैदा होगी, जो ह्यूमन हेल्थ एंड डेवलपमेंट के लिए बहुत ज्यादा घातक साबित हो सकता है आने वाले वक्त में। अब ये graph food and agriculture organisation के द्वारा है, जिसमें ये जानने मिलता है कि लैक ऑफ रिसोर्सेज की वजह से जो फूड की एक्सेसिबिलिटी लिमिट हो जाती है, उसके वजह से इन पॉपुलेशन को कितने लेवल पे सफर करना रहता है। अब जैसे कि आप देख सकते हो, सबसे ज्यादा लो इनकम पॉपुलेशन ही सफर करता है, करीब सत्ताईस परसेंट के आसपास। यानी फूड ना सिक्योर होने की वजह से लो इनकम पॉपुलेशन बहुत ज्यादा अफेक्ट होते हैं, एंड अपर मिडिल क्लास या हाई मिडिल क्लास पॉपुलेशन को इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। एक और जो बहुत ही मेजर रिस्क निकल के आता है, जो COVID के वजह से मैग्नीफाई होने का रिस्क है, वो है food wastage. Approximately twelve billion dollars यानी twelve hundred crore dollar worth of agriculture crops are lost during harvesting and post harvest operations just in India. इसका मेजर कारण है कि पुअर स्टोरेज, यानी ठीक से स्टोर नहीं किया जाता, एंड ट्रांसपोर्टेशन की कमी। तो माल अगर सही टाइम पे डेजिग्नेटेड जगह पे जा ही नहीं रहा तो इसके चलते वो वहां पे पड़े पड़े खराब हो जाएगा, समझे? जैसे कि आप इस ग्राफ में देख सकते हो फूड वेस्ट एंड लॉस का ये एक अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट है कि globally by twenty fifty Asia की तरफ से बहुत ज्यादा वेस्टेज ऑफ फूड देखने मिल सकता है, करीब वन बिलियन टन्स का, यानी सौ करोड़ टन्स का वेस्टेज। फिर आता है अफ्रीका, जो चालीस करोड़ टन से अधिक फूड वेस्टेज देखने को मिल सकता है। And eventually we have Europe, South America, North America, Central America, Oceania and Caribbean. So do you understand कि इसके चलते फूड की सिक्योरिटी बहुत डेंजर में है? But at present food security index ये बताता है India is in a very good range of the global security food index. दुनिया में सिंगापुर एक ऐसा अकेला मुल्क है जो सबसे ज्यादा सिक्योर्ड है in terms of food. Then you have America, you have South America in this range, यहाँ पे चाइना और रशिया है। अगर हम अफ्रीका की तरफ देखें तो अफ्रीका में बहुत ज्यादा दिक्कत है। ये वाइट जोन्स आप देख रहे हो, वाइट वाले जोन्स, तो मोटा मोटा अगर इनकम डिक्लाइन होगी लोगों की महामारी के चलते, तो इससे पॉवर्टी लेवल्स तो बढ़ेगी एंड एसडीजी गोल्स फिर कैसे अकम्प्लिश होंगे? एसडीजी पता है आपको किसी को? Sustainable development goals. तो ये क्या है जरा कमेंट सेक्शन में बताओ, और इसमें कौन से गोल्स किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अनाउंस किए गए थे जरा कमेंट सेक्शन में बताओ। So even if the recession is short lived, the impact through inadequate nutrition could be long lasting, especially for the young children whose growth and cognitive development tend to be affected by undernutrition. यानी आने वाली पीढ़ी की हेल्थ बहुत ज़्यादा डेंजर में होने वाली है अगर हमने आज के तारीख में Food security को लेके कुछ किया नहीं तो। Well, this was all about the risk to global food security due to the ongoing pandemic. Hope आपको ये सेशन यूजफुल रहा होगा। If you like this video, make sure you hit that like button, share this video with your like-minded friends, और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो उसे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। We now come to an end to this session. Here are some useful resources for you from P D family. Make use of these. उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा। नमस्ते, जय हिंद।